दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए प्रकाश संश्लेषण यानी कि Photosynthesis से जुड़े हुए ऐसे 100 एमसीक्यू लेकर आया हूं जो कि पिछले 35 सालों में NEET, पीएमटी, एएमयू इत्यादि मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम में पूछा गया है। तो आपको सभी 100 क्वेश्चन किसी न किसी मेडिकल एग्जाम में पूछे हुए मिलेंगे। तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आइए चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, मैग्नीज की आवश्यकता किसमें होती है? तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी, प्रकाश संश्लेषण के दौरान जल के प्रकाश अपघटन में। दूसरा क्वेश्चन है, उच्चतर पौधों के क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमा में क्या होते हैं? तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए, प्रकाश अनिर्भर अभिक्रिया एंजाइम। यानी कि जो हायर प्लांट है उनके क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमा में डार्क रिएक्शन से रिलेटेड जितने भी एंजाइम होते हैं वे सभी पाए जाते हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, ग्रेनम में कितने थैलाकॉइड होते हैं? तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है, दो से लेकर सौ तक। क्वेश्चन नंबर फोर है, फेराडॉक्सिन में पाया जाता है। तो जैसा कि नाम से ही क्लियर हो रहा है, फेराडॉक्सिन यानी कि इसमें पाया जाएगा लोहा। आपका राइट ऑप्शन है option C. Question number five है, निम्न कथन पर विचार करें। तो पहला ऑप्शन है 500 एनएम और 800 एनएम के मध्य स्पेक्ट्रम को पार कहते हैं। बी है मैग्नीशियम, कैल्शियम और क्लोराइड आयन जल के प्रकाशीय अपघटन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। और सी है चक्रीय प्रकाशीय फास्फीकरण में ऑक्सीजन मुक्त नहीं होती, यह जल का प्रकाशीय अपघटन नहीं होता और एनएटीपी भी नहीं बनता। तो इन दोनों स्टेटमेंट में स्टेटमेंट ए और बी रॉन्ग है, लेकिन जो स्टेटमेंट सी है वो सही है, इसलिए आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, प्रकाश संश्लेषण के संबंध में निम्न कथन पर विचार कीजिए। तो पहला स्टेटमेंट है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान एटीपी का निर्माण प्रकाशीय फास्फोरिलीकरण कहलाता है, ये स्टेटमेंट सही है। बी स्टेटमेंट है, पत्ती के क्रांज एनाटॉमी पाई जाती है, ये भी स्टेटमेंट सही है। स्टेटमेंट सी है, कैल्विन चक्र के दौरान एनएडीपी से एनएडीपीएच बनता है, ये स्टेटमेंट गलत है। और आखिरी स्टेटमेंट है, क्लोरोफिल अणु की फाइटेल पूंछ में मैग्नीशियम पाया जाता है, ये स्टेटमेंट गलत है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है, ए और बी सत्य है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन है, प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशीय अभिक्रिया में कौन सा वर्णक भाग लेता है? तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है, क्लोरोफिल ए।
क्वेश्चन नंबर एट है, क्लोरोप्लास्ट में प्रकाशी संश्लेषी वर्णक किस झिल्ली में धसे रहते हैं? तो जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होते हैं वे थैलाकॉइड की झिल्ली में धसे होते हैं। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन है, फेराडॉक्सिन अवयव है, यानी कि फेराडॉक्सिन जो है वह किसका कंपोनेंट है? तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है, फोटोसिस्टम फर्स्ट का। क्वेश्चन नंबर टेन है, निम्न में से कौन सा पिगमेंट पीले रंग का होता है? तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी जैंथोफिल। तो याद रखिएगा कि जो जैंथोफिल है वह पीले रंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, जेड स्कीम में इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण में सम्मिलित होते हैं। तो जेड स्कीम में इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण में पी एस फर्स्ट और पी एस सेकंड दोनों सम्मिलित होते हैं, तो इसलिए आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है, दोनों बी तथा सी। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, स्पेक्ट्रम के लाल प्रकाश की तरंग दैर्घ्य होती है। तो आपको बता दें कि जो स्पेक्ट्रम है उसके लाल प्रकाश की तरंग दैर्घ्य होती है 680 एनएम। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, निम्न में कौन सा कथन पौधों के प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया की प्रकाश की क्रिया के संदर्भ में सही है? तो पहला स्टेटमेंट है क्लोरोफिल ए फोटोसिस्टम सेकेंड में 700 एनएम पर तथा फोटोसिस्टम फर्स्ट में 680 एनएम अवशोषण शीर्ष के साथ संबंधित होता है। ये तो स्टेटमेंट गलत है। दूसरा स्टेटमेंट है मैग्नीशियम तथा सोडियम आयंस जल अणु के प्रकाश अपघटन के साथ संबंधित है, ये भी स्टेटमेंट गलत है। तीसरा स्टेटमेंट है चक्रीय फास्फोरिलीकरण के दौरान ऑक्सीजन उत्पन्न होती है, ये भी स्टेटमेंट गलत है। तो हमारा जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है, फोटोसिस्टम फर्स्ट तथा सेकंड दोनों अचक्रीय प्रकाश फास्फोरिलीकरण में सम्मिलित होते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, गाजर की जड़ में किस वर्णक का रंग काला पीला होता है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है, बीटा कैरोटीन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, रेडॉक्स अभिक्रिया में हमेशा स्थानांतरित होता है। तो रेडॉक्स अभिक्रिया में हमेशा इलेक्ट्रॉन स्थानांतरित होता है, तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, सोलेराइजेशन होता है। तो इस क्वेश्चन का भी राइट ऑप्शन ऑप्शन बी है, क्लोरोफिल का विखंडन। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की ओर। प्रकाश संश्लेषण के संबंध में क्या असत्य है? तो आप सभी ऑप्शन पढ़ लीजिएगा, मैं सीधे आपको इसका राइट ऑप्शन बताता हूँ। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी, कार्बन स्थिरीकरण के एंजाइम केवल क्लोरोप्लास्ट के ग्राना में पाए जाते हैं।
क्वेश्चन नंबर 18 है, प्रकाश संश्लेषण में प्रकाशीय अभिक्रिया के संबंध में निम्न से कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पर आपको रॉन्ग स्टेटमेंट बताना है, तो आप सभी ऑप्शन को पढ़ लीजिएगा, मैं सीधे आपको इसका राइट ऑप्शन बताता हूँ। तो इसमें जो रॉन्ग स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट डी है, पी एस फर्स्ट और पी एस सेकेंड के अभिक्रिया केंद्र पी छः सौ अस्सी और पी सात सौ क्रमशः है। तो ये स्टेटमेंट गलत है। आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 19 है, निम्न में से किसे प्रकाशीय फास्फीकरण कहेंगे? तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है, एन ए डी पी का निर्माण। क्वेश्चन नंबर 20 है, क्लोरोफिल संरचना में चार पायरोल वलय मैग्नीशियम के द्वारा किस अणु से जुड़े रहते हैं? तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है, नाइट्रोजन अणु के द्वारा जुड़े रहते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 है, प्रकाश तंत्र सेकंड यानी कि फोटोसिस्टम सेकंड के उत्तेजित क्लोरोफिल अणु से निकले इलेक्ट्रॉन का प्रथम ग्राही क्या होता है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है, क्विनोन। क्वेश्चन नंबर 22 है, D C M U. D C M U का फुल फॉर्म मैं आपको बता देता हूँ। इसका फुल फॉर्म होगा डाइक्लोरोफेनिल डाईमेथिल यूरिया, जो कि एक इनहिबिटर है यानी कि संदमक है, जो कि पी एस सेकेंड को संदमित करता है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। क्वेश्चन नंबर 23 है, N A D P H two उत्पन्न होता है। तो आपको बता दें कि जो ये N A D P H two है ये उत्पन्न होता है फोटो सिस्टम फर्स्ट में यानी कि पी एस फर्स्ट में। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 24 है, प्रकाश अभिक्रिया में प्रत्येक जल अणु के प्रकाश अपघटन से प्राप्त होता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है, दो इलेक्ट्रॉन तथा दो प्रोटॉन। क्वेश्चन नंबर 25 है, हरी पादप कोशिकाएं सूर्य के प्रकाश में एटीपी का उत्पादन निम्न में से किसके द्वारा करती हैं? तो आप सभी ऑप्शन को पढ़ लीजिएगा। तो अगर आप सभी ऑप्शन को पढ़ते हैं तो देखेंगे कि सभी ऑप्शन सही है, इसलिए आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है, उपरोक्त सभी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 26 है, प्रकाश संश्लेषण की प्रकाश अभिक्रिया होती है। तो हम सभी जानते हैं कि जो प्रकाश संश्लेषण की लाइट रिएक्शन होती है वह केवल प्रकाश की उपस्थिति में होती है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है, केवल प्रकाश की उपस्थिति में। क्वेश्चन नंबर 27 है, प्रकाश तंत्र सेकंड यानी कि पी एस सेकंड पाया जाता है। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो फोटो सिस्टम होता है वो हरित लवक के ग्रैना में होता है। तो इस वजह से आपका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी होगा, ग्रैना में। क्वेश्चन नंबर 28 है, हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण से निकली ऑक्सीजन का स्रोत होता है। तो जो ऑक्सीजन होता है यानी कि प्रकाश संश्लेषण में जो ऑक्सीजन की उत्पत्ति होती है वो होती है जल के विखंडन से। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है, जल।
चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, नील हरित शैवाल में फोटो सिस्टम सेकेंड में एक वर्णक होता है जिसका संबंध जल के विघटन से है, वह है। तो ब्लू ग्रीन एल्गी में फोटो सिस्टम सेकेंड में जो वर्णक पाया जाता है जो कि जल के विघटन में रिस्पॉन्सिबल होता है वह है फाइकोसाइनिन। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है फाइकोसाइनिन। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, Photosynthesis के फास्फोराइलेशन में ऑक्सीजन के निकलने का स्थान क्लोरोप्लास्ट में होता है। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है ग्रेना का ढेर यानी कि थैलाकॉइड। तो यहाँ पर आप राइट क्लिक करेंगे ऑप्शन बी पर। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, प्रकाश ऊर्जा के विशिष्ट कार्य Photosynthesis में होता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है क्लोरोफिल का सक्रियकरण यानी कि activation of chlorophyll. Question number thirty two है, चक्रीय फोटोफॉस्फोरिलेशन में निम्न में से किसका निर्माण होता है? तो साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में केवल एटीपी का निर्माण होता है, तो इसलिए आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है एटीपी। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, एनएडीपी एनएडीपीएच2 में बदलता है, तो यह नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में बदलता है, तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, जब कोई कोशिका प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलती है तो कौन सी क्रिया होती है? तो प्रकाश ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में बदलना कहलाता है फोटोफॉस्फोराइलेशन, और इस प्रक्रिया में एडीपी से एटीपी का निर्माण होता है। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, प्रकाश की विकिरण ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में बदल जाती है तथा संचित रहती है। तो प्रकाश ऊर्जा जब रासायनिक ऊर्जा में बदलता है तो उस समय संचित रहता है यानी कि स्टोर होता है, वो होता है एटीपी। तो आपका राइट ऑप्शन है option C. Question number thirty six है, वर्णक तंत्र प्रथम रेडिएंट ऊर्जा प्राप्त कर इलेक्ट्रॉन मुक्त करता है। तो हम सभी जानते हैं कि जो पी एस फर्स्ट है उसमें रिएक्शन सेंटर होता है पी सेवन हंड्रेड, तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी पी सेवन हंड्रेड। तो पी एस फर्स्ट में रेडिएंट ऊर्जा प्राप्त कर इलेक्ट्रॉन मुक्त करता है पी सेवन हंड्रेड, ऑप्शन डी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, सभी क्लोरोफिल की आधारभूत रचना में होता है। तो जितने भी क्लोरोफिल है उसमें आधारभूत रचना में होता है पोरफायरिन सिस्टम। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, कौन सा पिगमेंट जल में घुलनशील होता है? आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है क्लोरोफिल, दूसरा ऑप्शन है कैरोटीन, तीसरा ऑप्शन है एंथोसाइनिन और चौथा ऑप्शन है जेंथोफिल। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी एंथोसाइनिन। तो एंथोसाइनिन पिगमेंट ऐसा पिगमेंट है जो कि जल में घुलनशील होता है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, क्लोरोप्लास्ट में प्राथमिक प्रकाश रासायनिक क्रिया कहाँ होती है या प्रकाश संश्लेषण की प्रकाश अभिक्रिया जिसे हम लाइट रिएक्शन कहते हैं वो कहाँ होता है या प्रकाश अभिक्रिया होती है। तो क्वेश्चन देखने में बहुत सिंपल सा है, लेकिन ऑप्शन आप इसको ध्यान से देखिएगा। आपके दिमाग में राइट ऑप्शन ऑप्शन ए चल रहा होगा स्ट्रोमा, परंतु इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी क्वांटोसोम या थाइलाकॉइड जो कि ग्रेना में पाया जाता है। तो राइट ऑप्शन है option C. Question number forty है, फोटो सिस्टम फर्स्ट में ऊर्जा को पकड़ने वाला केंद्र होता है। तो जैसा कि मैंने पीछे आपको बताया था कि फोटो सिस्टम फर्स्ट में जो रिएक्टिव सेंटर होता है वो होता है पी सेवन हंड्रेड। तो प्रकाश ऊर्जा को पकड़ने वाला जो केंद्र होता है वो होता है पी सेवन हंड्रेड। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है P seven hundred. Question number forty one है, नील हरित शैवाल में होता है। तो आपको बता दें कि जो ब्लू ग्रीन एल्गी होते हैं उनमें केवल क्लोरोफिल ए पाया जाता है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, पिगमेंट सिस्टम फर्स्ट द्वारा होता है। तो आपको बता दें कि जो पी एस फर्स्ट है उसके द्वारा होता है साइक्लिक फोटोफास्फोराइलेशन। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है चक्रीय फोटोफास्फोरिलेशन। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, वर्णक तंत्र सेकेंड संबंधित है, यानी कि पी एस सेकेंड किससे संबंधित है। तो अगर आप ऑप्शन में देखें तो जो पी एस सेकेंड है उस प्रक्रिया में जल का विघटन होता है, इसलिए आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है जल के फोटोलाइसिस से। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, प्रकाश संश्लेषण में क्लोरोफिल की भूमिका होती है। तो हम सभी जानते हैं कि जो प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया होती है उस प्रक्रिया में क्लोरोफिल लाइट को एब्जॉर्ब करता है और जल का विघटन करता है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है प्रकाश के अवशोषण और जल के प्रकाशीय रासायनिक विघटन में। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 45 की ओर। क्वेश्चन नंबर 45 है, फोटोफास्फोरिलेशन क्रिया है जिसमें, तो फोटोफास्फोरिलेशन प्रक्रिया में क्या होता है, प्रकाश ऊर्जा एटीपी के रूप में रासायनिक ऊर्जा में बदल जाती है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है। क्वेश्चन नंबर 46 है, प्रकाश अभिक्रिया में सर्वप्रथम क्या होता है। तो लाइट रिएक्शन में सबसे पहले पर्णहरित का ऑक्सीकरण होता है, यानी कि ऑक्सीडेशन ऑफ क्लोरोफिल होता है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है। क्वेश्चन नंबर 47 है, क्लोरोफिल उपस्थित होता है। तो क्लोरोफिल पाया जाता है क्लोरोप्लास्ट के ग्रैना में। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। ठीक है, आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 48 है, निम्न पदार्थों में से किसके द्वारा फोटोसिस्टम फर्स्ट प्रकाश अभिक्रिया के समय इलेक्ट्रॉन एनएडीपी तक पहुंचाता है। तो एनएडीपी तक जो इलेक्ट्रॉन है वो पहुंचाता है फेराडॉक्सिन। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है।
क्वेश्चन नंबर 49 है, प्रकाश संश्लेषण की प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया के समय यानी कि Photosynthesis के लाइट रिएक्शन के समय क्या होता है, क्या घटनाएँ होती हैं, आपको ये बताना है। तो हम सभी जानते हैं कि लाइट रिएक्शन में ऑक्सीजन मुक्त होता है और एटीपी तथा NADPH2 का निर्माण होता है। तो इस तरह से देखें तो हमारा जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है, ऑक्सीजन मुक्त होता है और एटीपी तथा NADPH2 का निर्माण होता है। और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50, क्लोरोफिल की केंद्र धातु है। तो क्लोरोफिल की केंद्र धातु है मैग्नीशियम, यानी कि राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। तो दोस्तों आज के पार्ट में हम केवल 50 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। मिलते हैं सेकंड पार्ट में, जिसमें कि हम बाकी बचे हुए 50 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और क्वेश्चन से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में Photosynthesis से जुड़े हुए क्वेश्चन के साथ, यानी कि सेकंड पार्ट में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।